उदाहरण सात, समीकरण चार एक्स ऋण दो एक्स ऋण पाँच बराबर चार धन छः एक्स धन तीन को हल कीजिए। हम उदाहरण जो सात है उसका हल देख रहे हैं। प्रश्न में हमें जो समीकरण दिया गया है वह है चार एक्स ऋण दो एक्स ऋण पाँच बराबर चार धन छः एक्स धन तीन। इस समीकरण को हमें हल करना है। तो देखिए, दोनों पक्षों में हमारे पास समान पद हैं, जैसे चार एक्स और दो एक्स हल हो सकता है, इसी प्रकार चार और तीन हल हो सकता है। तो यहाँ पर क्या मिलेगा, चार एक्स ऋण दो एक्स क्या हो जाएगा, दो एक्स ऋण पाँच। और यहाँ पर हम इन दोनों पदों को अगर जोड़ लें तो हमें मिलेगा छः एक्स धन सात। तो हमने क्या किया, समान पदों को जोड़ लिया। समान पदों को जोड़ने पर अब पुनः अब क्या किया जा सकता है, अब हम समानता के नियमों का पालन कर सकते हैं। तो सबसे पहले समानता के नियम वन से हमें क्या करना होगा, पाँच को निरस्त करने के लिए दोनों पक्षों में हम पाँच को जोड़ेंगे। ठीक है, ये हमें मिलेगा समानता के नियम एक से। तो अगला पद हल करने से क्या मिलेगा, दो एक्स बराबर छः एक्स धन बारह। हमें प्राप्त हुआ था दो एक्स बराबर छः एक्स धन बारह। तो अब इसे हल करने के लिए हम x के पदों को एक साथ कर लें तो हम इसे हल कर सकते हैं इस प्रकार कि इसे पक्षांतर करने पर हमें मिलेगा दो एक्स ऋण छः एक्स बराबर बारह। फिर अब इसे और हल करें तो दो एक्स और छः एक्स को हल करने से कितना मिल जाएगा, ऋण चार एक्स, और यहाँ पर हमारे पास है बारह। फिर से समानता के नियम चार से यदि हम इसे हल करें तो ऋण चार एक्स बटे ऋण चार बराबर बारह बटे ऋण चार, ये हमें मिला है समानता के चौथे नियम से, नियम चार से। तो देखिए बच्चों, अब इसे हम हल करें तो हमें यहाँ क्या प्राप्त होगा, ऋण चार एकम ऋण चार, ऋण चार एकम ऋण चार। यहाँ पर यदि इसे हल किया जाए तो चार के पहाड़े से अपन इसको हल करेंगे तो हमें मिलेगा चार एकम चार, चार तिया बारह, और क्योंकि यहाँ ऋण चिन्ह है तो ये आंसर हमारा हो जाएगा ऋण तीन, x बराबर ऋण तीन। इस समीकरण को जब हमने हल किया तो हमें समीकरण का मान प्राप्त हुआ है x बराबर ऋण तीन।
समीकरण के अनुप्रयोग, एप्लीकेशन ऑफ इक्वेशन। किसी समीकरण का उपयोग हम गणित में कई प्रश्नों को हल करने में करते हैं, जैसे एक आयत की लंबाई उसकी चौड़ाई से 11 अधिक है। यदि आयत का परिमाप 110 सेंटीमीटर है, तब आयत की लंबाई एवं चौड़ाई ज्ञात कीजिए। इसमें हमें परिमाप तो दिया गया है, किंतु आयत की लंबाई एवं चौड़ाई निकालने के लिए हमें दी गई जानकारी से संबंध जोड़ना होगा। इस प्रकार के प्रश्नों का हल हम समीकरण की सहायता से ज्ञात करना सीखेंगे।